आज हम बनाने जा रहे हैं ये बहुत ही टेस्टी मटर का पराठा। सबसे पहले हम प्याज डाल लेंगे यहाँ पर। मैंने यहाँ पे उबले हुए मटर को डाल लिया है। अब इन सभी चीज़ों को यहाँ पे हम रफली चॉप कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। अब इसको बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसमें अब कुछ बेसिक से मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे धनिया पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और यहाँ पे डालेंगे चाट मसाला और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से हम यहाँ पे मिला लेंगे। हमारे पराठे बिल्कुल भी ना चिपके, इसके लिए यहाँ पे ये ट्रिक है कि इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा मिलाएँगे जिससे पराठे कभी भी नहीं चिपकते हैं। अब एक लोई बना लेंगे, इसके अंदर स्टफिंग को डाल देंगे, सब तरफ़ से इसे कवर कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा आटा होगा उसको निकाल देंगे। अब पराठे को यहाँ पे हम बेल लेंगे और दोनों तरफ़ इसमें घी लगाकर अच्छे तरीके से सेक लेंगे। सर्दियों का मटर क्योंकि बहुत मीठा आता है तो इसके पराठे भी बहुत अच्छे बनते हैं। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें।